हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Sanjay Sharma allrounder पर। साथियों, इससे पहले हमने जो प्रीवियस वीडियो बनाया था वो बनाई थी हमने हिम्मत के ऊपर, ठीक है, क्योंकि किसी भी काम को करने के लिए हमें हिम्मत की रिक्वायरमेंट बहुत ज़रूरी होती है। और ख़ासकर ऐसे में कोई अगर व्यक्ति एवरेज फैमिली या मिडिल फैमिली से और लोअर फैमिली से बिलोंग करता है तो उसे अगर ज़िंदगी में कुछ आगे जाना है, खासकर इकोनॉमिक बेस पर आगे जाना है, तो उसे स्ट्रगल करना ही पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत करने के लिए हिम्मत करनी पड़ेगी। अगर आपने मेरा पुराना वीडियो, इससे पहले वाला वीडियो अगर नहीं देखा तो पहले वो वीडियो देख ले। और आज हम इस गुणों की सीरीज में जो अभी हम हमारा जो आपने थंबनेल रीड आउट किया ही होगा कि आखिरकार इतना सब कुछ होने के बावजूद इंसान दुखी क्यों है, परेशान क्यों है, सोचने वाली बात है। सुविधाओं की क्या कोई कमी है? इतनी सब सुविधाएँ होने के बावजूद इंसान दुखी क्यों है? तो उसमें एक महत्वपूर्ण गुण आता है, वो हमारा गुण है क्षमा, जो आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं। एक्चुअल में क्षमा जो होता है, किसी को माफ़ कर देना। कई बार इंसान के मन है, इंसान के मन में कई बार किसी ने उसके प्रति कुछ बोला, बुरा बोला, ठीक है, और उसकी बुराई की, तो इंसान का मन उसको भुला नहीं पाता है। ज़िंदगी में वो कहीं अच्छी पोजीशन पर भी पहुंच जाए, कोई अच्छे लेवल पर पहुंच जाए, कहीं पर उसको सुख सुकून मिल रहा हो, चैन मिल रहा हो, लेकिन ऐसे में भी अगर वो व्यक्ति दिख जाए या उस व्यक्ति का कॉल आ जाए तो उसको पुरानी वाली बातें जो होती है वो सारी की सारी रिमाइंड हो जाती है। वो अपने सुकून को, अपने मन के चैन को खो देता है। तो साथियों, है ना ये बहुत ही पावरफुल क्वालिटी। क्षमा करने से क्या होगा कि अगर आप क्षमा करेंगे तो आपके मन में आप एक तरह से अपने आप को धो देंगे, अपना मन को धो देंगे, आप उदार दिल से उसको माफ़ कर देंगे कि चलो ठीक है, उसने जो बोला वो उसका कर्म। क्योंकि किसी को माफ़ कर देना ये अपने आप में बहुत बड़ा गुण होता है। बोलने में कुछ नहीं जाता, किसी के लिए बुराई करना तो हर कोई कर लेगा। जो ज़िंदगी में कहीं पहुंच नहीं पाता तो वो दूसरे की बुराई करता है, ठीक है। लेकिन कोशिश करें उदार दिल बने। अगर आपके साथ किसी ने अगर बुरा किया हुआ तो आप बड़ा दिल बन के, ठीक है, उसे माफ़ कर दो।
इससे आपका ज़िंदगी में, आपके मन में सुकून, चैन बना रहेगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि वो बातें जो होगी वो दिमाग में चलते रहेगी, मन में चलते रहेगी, विचलित करती रहेगी आपको। हमें ये पता नहीं लगता कि आखिरकार ऐसा क्यों है, लेकिन हम सही मायने में हम उसको माफ़ ही नहीं करते। जब हम माफ़ करते तो सबसे बड़ा मैं प्रैक्टिकल आपको एक रियल इसमें उदाहरण बता दूँ। तो जब आप किसी को सही मायने में आप जब क्षमा करते हो तो उसके बाद आप जब वो उस, वो व्यक्ति जब आपके सामने आएगा तो आपके जो भाव है, आपके चेहरे के हाव भाव जो होंगे, उसमें परिवर्तन नहीं आएगा। आप नॉर्मली उसके साथ पहले की तरह मिलेंगे। कई बार ऐसा भी होता है, हम बाहरी दिल से माफ़ कर देते हैं, इंटरनली माफ़ नहीं करते। और आजकल ऐसा मोस्टली देखने को मिलता है कि आप बाहर से तो फिर उनके साथ हैंडशेक सब कुछ करेंगे, हेलो हाय करेंगे, बात भी करेंगे, लेकिन मन में वो बात खटती रहती है। आपको बार बार लगता है कि नहीं, ये इनने ऐसा बोला था। तो वो जो होता है वो अपने आप में, इससे पहले भी मैंने बोला कि वो बहुत पीड़ादायक रहता है। ये तो वही वाली बात होती है जैसे सांप चले जाने के बाद भी लकीर को पीटते रहना, ठीक है। तो जो बात हो गई, जिसने बोल दिया उसने बोल दिया, आपका काम है क्षमा करना। और क्षमा आम व्यक्ति भी नहीं कर सकता। क्षमा करने के लिए आपके पास दिलेरी होनी चाहिए, दिल होना चाहिए, बड़ा दिल होना चाहिए, ठीक है। और ये इंसान को एक देवता तुल्य बना देता है। आम इंसान किसी को माफ़ नहीं कर सकता, उसके अंदर इस, इस तरह से एक दूसरे के प्रति द्वेष भावना चली रहती है। क्षमा करने के बाद आप रियल मायने में सुख पाएंगे, आपके अंदर जो है सुकून आएगा, चैन आएगा। और इसे कहा भी जाता है कि ये वीरस्य भूषणम, कि ये महावीरों का भूषण है, ठीक है। तो ये आम व्यक्ति का नहीं, आम व्यक्ति इस कार्य को नहीं कर सकता है। जो बड़े महान व्यक्ति है वो ही जो है क्षमा कर सकते हैं। इसमें हम एक एग्जाम्पल जोड़ना चाहेंगे, जैसे यीशु को क्रॉस पर चढ़ाने के बाद भी उन्होंने परमात्मा से ये दुआ की कि इन्हें माफ़ कर दो, ये बेचारे अनजान है। तो इसी बात से वो महान हो गए। तो ये महानता का गुण है। आम व्यक्ति जो है किसी को माफ़ नहीं कर सकता। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि सही मायने में हम छोटी छोटी बातों को लेकर कई बार अपने मन में एक दूसरे के प्रति द्वेष भावना तैयार करने लग जाते हैं। फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक, फिर नफरत जिसे बोल सकते हैं। और ये नफरत बढ़ती रहती है। फिर हमने नेगेटिव थॉट डाला, उधर से भी नेगेटिव आएगा, फिर बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा। हम अच्छा सोचेंगे तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है। तो आगे इससे जुड़ा हुआ एक हमारा नेक्स्ट गुण रहेगा, जो नेक्स्ट वीडियो हम शूट करेंगे तो वो वीडियो शांति के ऊपर शूट करेंगे, जो कि हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण और जिस पर्पज़ के लिए हम इतना कुछ कर रहे हैं, सुख शांति के लिए कर रहे हैं ना आखिरकार। इतनी भाग दौड़ अगर ज़िंदगी में कोई कर रहा है तो क्यों कर रहा है? तो ये हम शांति के ऊपर चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है गाइज, thanks for watching. और वीडियो अच्छा लगे, ठीक है, आपको लगता है कि सही में बहुत ही काम की बात है, ठीक है, और काफ़ी पावरफुल पॉइंट है ये, तो आप इस वीडियो को बाकी दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलें, ठीक है। बाकी चैनल पर नए हो तो।